हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? Sir we all are fine. Sir आप कैसे हैं? मैं भी अच्छा हूँ। So welcome back to our channel Kuldeep maths classes. और आज हम बात करेंगे exterior angle property of a polygon. आज हम polygon में exterior angle property के sum को देखेंगे किस तरीके से है। तो आज हम बात करेंगे एक तो ट्रायंगल के केस में, और उसके साथ साथ आज हम बात करेंगे किसके केस में, Quadrilateral के केस में। तो देखिए यहाँ पर ये जो एंगल वन है, ये यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, इस साइड को ना हम एक्सटेंड कर रहे हैं। तो इस साइड को अगर हमने एक्सटेंड किया तो एंगल थ्री क्रिएट हुआ। इसी तरीके से हमने ये जो सेकेंड साइड है इसको हमने एक्सटेंड किया तो क्या एंगल बनकर आया यहाँ पर, एंगल टू बनकर आया। इसी तरीके से और हम मूव करते हैं तो ये जो लास्ट वाली साइड है अगर हम इसको एक्सटेंड करते हैं तो एंगल वन बनकर आया, राइट। तो यहाँ पर टोटल मिलाकर के कितने एंगल हमारे बन गए हैं, टोटल एंगल बन गए हैं एंगल वन, एंगल टू और एंगल थ्री। तो यहाँ पर थ्री exterior angle का जो sum होगा वो कितना होगा, थ्री सिक्सटी डिग्री होगा। ये हमें चेक करना है, राइट। ये हमें चेक करना है एंगल वन और एंगल टू और एंगल थ्री का जो sum है वो कितना है, थ्री सिक्सटी डिग्री है। तो ये हम देखते हैं ये कैसे होगा। देखिए मेरे पास कुछ कार्ड्स हैं और मैं क्या कर रहा हूँ, मैंने इक्वल साइज़ के कार्ड को मेजर किया हुआ है। तो एंगल वन के ऊपर ये मैंने एंगल वन को रख दिया, उसके बाद मैं एंगल टू को सेम साइज़ का मैंने कट किया हुआ है तो इसको मैंने इसके ऊपर रख दिया। उसके बाद जो एंगल थ्री है वो भी हम यहाँ पर रख लेते हैं, इक्वल साइज़ का एंगल मैंने कट किया हुआ है। तो आप देख रहे हैं ये हमने क्या कर दिया, एंगल वन, एंगल टू और एंगल थ्री को इसके ऊपर रख दिया है जो कि सेम ही साइज़ के हैं, राइट। तो अब हम क्या कर रहे हैं, अब हम देखो एंगल वन जो है, एंगल टू जो है और एंगल थ्री जो है, इन तीनों का sum जो होगा टू वन टू थ्री का वो कितना होगा, थ्री सिक्सटी डिग्री होगा। तो यही अब हमें देखना है। तो ये देखिए मैंने एंगल वन लिया, फिर मैं एंगल टू कंसीडर कर रहा हूँ, ये एंगल टू लिया और इनको आपस में ज्वाइन कर दिया, और अब साथ ही साथ मैंने एंगल थ्री लिया और इसको भी क्या कर दिया, इसमें ज्वाइन कर दिया। तो अगर मैं तीनों एंगल को ज्वाइन करता हूँ तो आप देखिए क्या बन रहा है, ये ये एक सर्कल बन रहा है ना, ये देखिए ये सर्कल बन रहा है। तो सर्कल के केस में टोटल एंगल कितने डिग्री का होता है, बताओ जल्दी से, टोटल एंगल कितने डिग्री का होता है? सर थ्री सिक्सटी डिग्री का होता है, हाँ बिल्कुल करेक्ट। तो ये एक सर्कल बन रहा है तो इसका एंगल, टोटल एंगल कितना हो गया, थ्री सिक्सटी। तो हमने देखा ट्रायंगल के केस में, ट्रायंगल के केस में exterior angle का sum कितने डिग्री का है, ट्रायंगल के केस में exterior angle का जो sum है वो थ्री सिक्सटी डिग्री का है, राइट। तो ये polygon जो आता है हमारा, सबसे पहले इसमें ट्रायंगल आता है, तो ट्रायंगल में हमने देख लिया कि इसमें टोटल एंगल का sum जो है वो हमारा थ्री सिक्सटी डिग्री आ रहा है। अब हम बात करते हैं Quadrilateral की। तो quadrilateral is other part of polygon, right. इसकी कितनी साइड्स होती हैं, इसकी हमारी टोटल होती हैं फोर साइड्स। कितनी साइड्स होती हैं इस केस में, फोर साइड्स होती हैं। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, हम इन साइड्स को एक्सटेंड कर रहे हैं। देखो यहाँ पर हमने क्या किया है, हमने ये पहली साइड को यहाँ पर एक्सटेंड किया। अगर हम बात करें तो इसके भी टोटल एंगल का sum कितना होगा, टोटल एंगल का sum थ्री सिक्सटी डिग्री होना चाहिए, क्योंकि किसी भी polygon में, किसी भी polygon में Exterior angle का sum कितना होता है, 360 डिग्री होता है। तो देखिए ये मैंने फर्स्ट वाली साइड को एक्सटेंड कर दिया, ये सेकंड वाली साइड को एक्सटेंड कर दिया। अब ये हम क्या कर रहे हैं, अब ये हम थर्ड वाली साइड को एक्सटेंड कर रहे हैं, ठीक है। ये थोड़ी सी जो बाहर साइड निकाली हुई है ना, इसको हम कह रहे हैं एक्सटेंड करना। तो यहाँ पर ये एंगल थ्री बन रहा है, ओके। इसी तरीके से हमने ये लास्ट साइड को भी एक्सटेंड कर दिया लास्ट में, ठीक है ना। ये तो मैं ड्रॉ कर रहा हूँ और लास्ट में हम थोड़ी सी साइड को बाहर एक्सटेंड कर रहे हैं, तो एक्सटेंड करने से वहाँ पर बन गया है एंगल, कौन सा एंगल फोर बन गया है। तो आप देखिए एंगल वन बना है, एंगल टू बना है और एंगल थ्री। अब हम क्या करते हैं, इन चारों का हमें sum देखना है। क्या देखना है, इन चारों का sum देखना है कि Quadrilateral में क्या इन चारों फोर एंगल का जो sum है क्या ये थ्री सिक्सटी डिग्री है। तो देख देखते हैं एंगल वन, एंगल टू और एंगल थ्री और एंगल फोर का sum थ्री सिक्सटी आएगा या नहीं आएगा, वो हमें देखना है। तो उसके लिए मैंने क्या किया हुआ है, तो यहाँ पर सबसे पहले आ, इसको मैं क्या करूँगा, इस एंगल वन, एंगल टू और एंगल थ्री और एंगल फोर के ऊपर मैं क्या करूँगा, इक्वल साइज़ के मैंने एंगल कट किए हुए हैं, मैं इसको ऊपर रखता हूँ। ये देखिए, ये मैंने एंगल वन को एंगल वन के इक्वल साइज़ का एंगल कट किया हुआ है, जिसको मैंने इसके ऊपर रख दिया। एंगल टू देखिए मैंने इसको कट किया हुआ है, सेम एंगल है, ठीक है, सेम साइज़ का एंगल है एंगल टू, इसको भी मैंने इसके ऊपर रख दिया है। उसके बाद एंगल थ्री, ये देखिए ये एंगल थ्री है, राइट, तो एंगल थ्री को मैंने एंगल थ्री के ऊपर रख दिया। उसके बाद हम एंगल फोर को रख रहे हैं, ये देखिए हमने एंगल फोर को रख दिया, राइट। तो यहाँ पर टोटल फोर Exterior angle है, angle one, angle two, angle three और एंगल फोर। तो अब अगर हम क्या करते हैं, वन टू थ्री फोर है, राइट, ये मैंने एंगल वन को कंसिडर किया, फिर मैंने एंगल टू को इसमें ऐड कर दिया, फिर अब मैं एंगल थ्री को यहाँ पर लेके आऊँगा, राइट, तो ये मैं एंगल थ्री को लेकर आया, तो ये भी इसमें साथ ज्वाइन कर दिया। अब उसके बाद अब हम एंगल फोर को भी लेकर आएंगे, तो अगर हम एंगल फोर को लेकर आएंगे और फिर हमने ये देखो ये हमने इसमें इसको भी ज्वाइन कर दिया, तो आप देखो angle one, angle two, angle three और फोर का sum कितना आ रहा है, थ्री सिक्सटी डिग्री आ रहा है। वन टू थ्री और फोर, क्या आ रहा है इसका sum, थ्री सिक्सटी डिग्री आ रहा है। तो आप देख रहे हैं ना, इसका भी sum क्या आ गया, थ्री सिक्सटी डिग्री आ गया। तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यही तो है कि Quadrilateral में एंगल फोर एंगल का जो sum है, Exterior angle का sum, वो कितना होता है, थ्री सिक्सटी डिग्री होता है। ओके, वन टू थ्री फोर चारों का sum कितना है, थ्री सिक्सटी डिग्री है। ओके स्टूडेंट, तो thank you so much. Okay.